हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिए। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। अगर आप 2020 का नेट या जेआरएफ का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट पेपर टीचिंग एप्टीट्यूड के अलावा सेकंड पेपर Sociology के लिए आपको यहाँ से काफ़ी मदद मिल सकती है। Sociology से जुड़े हुए वीडियोस डेली आ रहे हैं। और हाँ, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर पहले वाली जो वीडियोस हैं जिनमें आपको 2019 और 19 से पहले के कई सारे वीडियोस मिलेंगे, इन्हें देखना शुरू करिए। और फिर उसके बाद जो डेली 2020 के लिए वीडियोस आ रहे हैं जिनमें यूनिट वाइज तैयारी कराई जा रही है, जिसमें tenth, ninth, eighth unit, sixth और फिफ्थ यूनिट को कंप्लीट कराया जा चुका है। फोर्थ यूनिट आज से शुरू हो चुकी है। सेवेंथ यूनिट इधर हम लोगों ने 2020 के लिए नहीं पढ़ी है क्योंकि 2019 के टाइम पर हम लोगों ने सेवेंथ यूनिट को कवर किया था, ठीक है। और प्लस जो 2019 दिसंबर वाला नेट का एग्ज़ाम हुआ था Sociology का, उसमें जिस तरीके से क्वेश्चंस देखने को मिले थे तो उनको भी ध्यान में रखते हुए इधर 2020 के लिए आप लोगों के लिए डेली वीडियोस आ रही हैं, तो प्लीज़ पहले वाले वीडियोस को देखने के बाद 2020 वाले जो डेली वीडियोस आते हैं इन्हें देखिए, नोट्स बनाइए और पढ़ना शुरू कर दीजिए। तो चलिए देख लेते हैं फोर्थ यूनिट जो कि ग्रामीण एवं नगरीय रूपांतरण है, इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं तो उन्हें देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण समाज का मुख्य व्यवसाय क्या होता है? आप सभी जानते हैं कृषि होता है। तो यहाँ पर फर्स्ट का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। अगर हम ग्रामीण समाज की बात करें तो देसाई की जो डिफिनेशन है वो इम्पॉर्टेंट है। आप देख लीजिए इन्होंने जो डिफिनेशन दी है ग्रामीण समाज की वो क्या है। इन्होंने कहा है कि ग्रामीण समाज को जो संगठित करने वाला है वो ग्राम है। ग्रामीण समाज को संगठित करने वाले ग्राम होते हैं। ग्राम स्वयं ग्रामीण समाज के संगठन हैं। गांव को ग्रामीण समाज की इकाई इन्होंने माना है और ये भी कहा कि यह एक ऐसा रंगमंच है, यानी जो ग्रामीण समाज है वह एक ऐसा रंगमंच है जहाँ पर ग्रामीण जीवन का प्रमुख जो भाग होता है वह स्वयं प्रकट होता है और आगे जाकर वह कार्य करता है। एक बार फिर देख लीजिए क्या कहा है इन्होंने ग्रामीण समाज को। इन्होंने कहा कि ग्रामीण समाज को संगठित करने वाले ग्राम हैं। ग्राम स्वयं ग्रामीण समाज के संगठन हैं। गांव के ग्रामीण समाज की जो गांव हैं इनको ग्रामीण समाज की इन्होंने इकाई माना है। और ये कहा कि जो ग्रामीण समाज है वह एक ऐसा रंगमंच है जहां पर ग्रामीण जीवन का जो प्रमुख भाग होता है वह सामने स्वयं प्रकट होता होकर आता है और आगे जाकर वह कार्य करता है। तो ये किसने बताया है? देसाई ने बताया है।
नेक्स्ट है, किस विद्वान ने जाति का मुख्य आधार केवल पवित्रता और अपवित्रता को माना है? तो ये एग्जाम में कई बार पूछ चुके हैं। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? ड्यूमा हो जाएगा। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, ड्यूमा। नेक्स्ट है, जाति उत्पत्ति का धार्मिक सिद्धांत किसने दिया है? अच्छा, जो पहले वाली वीडियोस थी 2019 से पहले वाली, तो उसमें इस तरीके का एक वीडियो है जिसमें सिद्धांत अवधारणाओं से रिलेटेड है वो पूरी वीडियो, तो उसे भी ज़रूर देख लीजिएगा, देख लीजिएगा। वो शॉर्ट है, ज़्यादा नहीं, दस मिनट के अंदर की ही वीडियो होगी और उसमें जो अवधारणाएं हैं किसने किसने दी है उनके बारे में ही बताया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर जाति उत्पत्ति का धार्मिक सिद्धांत किसने दिया है? होकार्ट, सेनाट, नेसफील्ड या फिर ए और बी, यानी होकार्ट सेनाट दोनों ने। तो यहाँ पर आपका थर्ड का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी जाति उत्पत्ति का धार्मिक सिद्धांत होकार्ट और सेनाट दोनों ने ही दिया है। नेक्स्ट है, caste and class in India, ये बुक किसकी है? गुन्नार मिर्डाल, मजूमदार या फिर घुरिये। तो यहाँ पर आपका फोर्थ का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, घुरिये हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर जो जातीय उत्पत्ति का धार्मिक सिद्धांत, इसके अलावा अगर हम बात करें कि जाति उत्पत्ति का जो व्यावसायिक सिद्धांत है ये भी कई बार पेपर में आ चुका है, तो किसने दिया है? नेसफील्ड ने दिया है। जाति उत्पत्ति का राजनीतिक सिद्धांत दे देखे तो किसने दिया है? अबे डुबॉय ने दिया है। जाति उत्पत्ति का राजनीतिक सिद्धांत किसने दिया है? अबे डुबाय ने। जाति उत्पत्ति का व्यावसायिक सिद्धांत किसने दिया है? नेसफील्ड ने। और जाति उत्पत्ति का प्रजाति सिद्धांत किसने दिया है? तो रिजले ने दिया है। ठीक है, रिजले ने दिया है जाति उत्पत्ति का प्रजाति सिद्धांत। और एक और इम्पोर्टेंट, वेबर ने जाति को क्या बताया है? बंद समुदाय बताया है। इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए, वेबर ने जाति को बंद समुदाय बताया और गुन्नार मिर्डॉल ने जाति को कठोर वर्ग बताया है। गुन्नार मिर्डॉल ने जाति को क्या बताया है? कठोर वर्ग। एक डिफिनेशन और है इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में आती है, जब एक वर्ग पूर्णतः वंशानुक्रम पर आधारित होता है तो उसे जाति कहते हैं। ये किसकी है? कूले ने। ठीक है, कूले ने कहा कि जब कोई एक वर्ग पूर्णतः या पूरी तरह से वंशानुक्रम पर आधारित होता है तो उसे जाति कहा जाता है। किसने बताया है? कूले ने बताया। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बुक की बात करें तो किसकी है? घुरिये की है। फोर्थ का यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, जाति से तात्पर्य एक ऐसे वर्ग से है जिसकी सदस्यता जन्मजात होती है, परिभाषा किसने दी है? जीएस घुरिये, स्मिथ या फिर नेल्सन। तो यहाँ पर आपका जीएस घुरिये हो जाएगा, यानी फिफ्थ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन ग्रामीण समाज की विशेषताएं हैं? इनमें से परिवार का अधिक महत्व, प्राकृतिक निकटता, सामाजिक जीवन में एक रूपता या फिर ऑप्शन डी ये सभी। तो यहाँ पर आपका सिक्स्थ का हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें ग्रामीण समाज में क्या होता है, इनका मूलतः जो मुख्य व्यवसाय होता है वो कृषि होता है। ठीक है, और एक स्मृत की डिफिनेशन देख लीजिए, उन्होंने क्या कहा है कि कृषि और संग्रह कार्य ग्रामीण अर्थव्यवस्था के आधार हैं। कृषि जो कृषक हैं और ग्रामीण हैं, ये लगभग क्या हैं? पर्यायवाची हैं, ठीक है? किसने कहा है? स्मिथ ने कहा है। क्या कहा है कि कृषि और संग्रह कार्य ग्रामीण अर्थव्यवस्था के आधार हैं, कृषक और ग्रामीण प्रायः पर्यायवाची हैं। किसने कहा है? स्मिथ ने कहा है। यहाँ पर सिक्स्थ की आ, का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, डॉक्टर बी एस गुहा ने सभी जनजातियों को भौगोलिक आधार पर कितने भागों में बांटा है? तीन, चार या फिर पाँच। तो यहाँ पर आपका सेवेंथ का क्या हो जाएगा? ऑप्शन तीन हो जाएगा, ए हो जाएगा, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तीन भागों में इन्होंने जनजातियों को भौगोलिक आधार पर तीन भागों में विभाजित किया है, ठीक है। अगर हम बात करें जो पहला है जिसमें उत्तर तथा उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में जनजातियों की बात की, इसमें कौन कौन सी जनजातियां इन्होंने बताई? नागा, गोरा, खासी, कुकी, ठीक है, ये कहाँ बताई है? उत्तर तथा उत्तर पूर्वी क्षेत्र में। दूसरा इन्होंने मध्यवर्ती क्षेत्र बताया जिसमें संथाल, मुंडा, ओराव, हो, खरिया, बिरहोर, गोंड, बैगा, भील, कोल जनजातियों की बात की। तीसरा दक्षिण क्षेत्र जिसमें कोटा, टोडा, पनियार, कदार, चेचू, कुरम्बा, उराली, ये सब जनजातियों की बात बताई है। किसने बताई है? बी एस गुहा ने बताई है। इन्होंने जनजातियों को तीन भौगोलिक आधारों पर विभाजित किया था, जिसकी अभी हम लोगों ने बात की। नेक्स्ट है, निम्न में से किसका कथन है कि जाति व्यवस्था संसार के सभी स्थानों पर विद्यमान है? डेविस, हट्टन या फिर नेसफील्ड। तो यहाँ पर आपका जो एट्थ है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। डेविस ने जाति व्यवस्था को संसार के सभी स्थानों पर विद्यमान है, ऐसा उन्होंने डेविस ने कहा है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रामीण बस्तियों की विशेषताएं इनमें से नहीं है? ऑप्शन ए है जीवन यापन प्रकृति पर निर्भर, सेकंड है प्राथमिक संबंधों की प्राथमिकता, ऑप्शन सी है सामुदायिक भावना, ऑप्शन डी है उद्योगों की प्रधानता। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाइन्थ का ऑप्शन डी हो जाएगा, उद्योगों की प्रधानता, ये ग्रामीण बस्तियों की विशेषताएं नहीं है। नेक्स्ट है, किस विद्वान ने कहा है कि भारत का प्रत्येक गांव एक गणतंत्र है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में आ चुका है, आपने अगर पढ़ा होगा तो आप आंसर तुरंत दे देंगे। हेनरी मैन, यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? टेंथ का ऑप्शन बी हो जाएगा। टेंथ का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। अच्छा, दुबे ने भी गांव का वर्गीकरण किया था, ठीक है, जिसके आधार पर उन्होंने छः प्रकार बताए थे। लिख लीजिए, उन्होंने जो दुबे हैं इन्होंने गांवों का वर्गीकरण छः प्रकार से बताया। पहला इन्होंने आकार, जनसंख्या और भूक्षेत्र। दूसरी बात बताई इन्होंने प्रजातीय तत्व और जातियों के आधार पर। तीसरा भूमि के स्थायित्व के आधार पर। चौथा अधिकार और सत्ता के आधार पर। पांचवा दूसरे समुदायों से दूरी के आधार पर। और जो छठा है वह स्थानीय परंपरा के आधार पर बताया, ठीक है। किसने, किसके बारे में बताया गया है? दुबे ने जो गांव का वर्गीकरण किया था वो छह प्रकार जिसमें बताए थे, ठीक है। पहला आकार, जनसंख्या और भूक्षेत्र, दूसरा प्रजातीय तत्व और जातियों के आधार पर, तीसरा भूमि के स्वामित्व के आधार पर, चौथा अधिकार और सत्ता के आधार पर, पांचवा दूसरे समुदायों से दूरी के आधार पर, छठा स्थानीय परंपरा के आधार पर, ठीक है।
आगे देखते हैं, किस विद्वान ने जाति को ठोस सामाजिक वर्ग माना है? रिजले, लुंडबर्ग या फिर मजूमदार? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर इलेवेंथ का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा इलेवेंथ का? बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने गाँव के संदर्भ में ग्रामीण नगरीय निरंतरता में ग्रामीणता शब्द का प्रयोग किया है? तो यहाँ पर आपका जो ट्वेल्थ है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बेंडेट हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए हो जाएगा। अच्छा, इन्होंने क्या कहा है? ग्रामीण को एक रंगमंच में एक यंत्रवत एकता बताया जो संभावपूर्ण एकीकरण की मूल कुंजी है। ठीक है, बेंडेट ने ग्रामीण रंगमंच में यंत्रवत एकता की बात बताई कि ग्रामीण रंगमंच में यंत्रवत एकता है जो संभावपूर्ण एकीकरण के मूल कुंजी है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए। और इन्होंने ग्रामीणता के निर्धारण में दो विशेषताओं की बात की थी। ठीक है, ग्रामीणता के निर्धारण में दो विशेषताओं की बात की थी। पहली, कृषि द्वारा प्राप्त आय व जीवन यापन, कृषि द्वारा प्राप्त आय व जीवन यापन। दूसरा, कम घनत्व वाला जनसंख्या का क्षेत्र। ठीक है, कम घनत्व वाला जनसंख्या का क्षेत्र। नेक्स्ट है, origin and growth of caste in India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? घुरिये, डॉक्टर एन के दत्ता, सैंडरसन। तो यहाँ पर आपका थर्टीन का राइट आंसर बी हो जाएगा, डॉक्टर एन के दत्ता की ये बुक है। नेक्स्ट है, जजमानी प्रथा को मिरासी किस स्थान पर कहा जाता है? मद्रास, महाराष्ट्र या फिर मैसूर में। तो यहाँ पर आपका जो फोर्टीन्थ है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मद्रास में जजमानी प्रथा को आ, जो मद्रास है वहाँ पर मिरासी कहा जाता है। पहली वाली वीडियो में आपको बताया गया है काफ़ी अच्छे से कि जजमानी प्रथा क्या होती है। एक बार फिर भी शॉर्ट में देख लीजिए जो इम्पोर्टेंट है आपका। विलियम वाइजर ही थे पहले जिन्होंने ग्रामीण भारत में जजमानी व्यवस्था का अध्ययन किया। ठीक है, अगर पूछे एग्जाम में कि सबसे पहले या सर्वप्रथम जजमानी व्यवस्था का अध्ययन किसने किया है तो विलियम वाइजर हैं, इन्होंने किया है। ठीक है, इन्होंने किया है। मैनपुरी के गांव करीमपुर में किया था। ठीक है, कहाँ पर किया था? मैनपुरी का एक गांव है जिसका नाम है करीमपुर, वहाँ पर इन्होंने जजमानी व्यवस्था का अध्ययन किया और पाया कि सामाजिक पद सोपान और पेशों के आधार पर जातियाँ यहाँ पर निवास करती हैं। सामाजिक पद सोपान और पेशों के आधार पर जातियाँ यहाँ निवास करती हैं। अच्छा, इन्होंने जो डिफिनेशन दी है इसका, इसको एक बार देख लीजिए। इन्होंने कहा कि प्रत्येक जाति का कोई निश्चित कार्य पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। ठीक है, प्रत्येक जाति यानी हर जाति का कोई एक निश्चित कार्य होता है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है, जिस पर उसका क्या होता है, एकाधिकार होता है। इसमें एक जाति दूसरी जाति की आवश्यकताओं को पूरी करती है। ठीक है, ग्रामीण भारत में जजमा जो जजमानी प्रथा का अध्ययन करके उन्होंने जो वहाँ पर देखा, अध्ययन किया, तो उन्होंने एक जो डिफिनेशन दी उसको देख लीजिए। इन्होंने कहा कि हर जाति का कोई निश्चित कार्य पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है जिस पर उसका एक अधिकार होता है। इसमें एक जाति दूसरी जाति की आवश्यकताओं की क्या करती है, पूर्ति करती है। तो यहाँ पर जजमानी प्रथा को मिरासी मद्रास में कहा जाता है। नेक्स्ट है, जजमानी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख किसने किया? तो विलियम वाइजर, पहले आप लोगों को बताया जा चुका है, एग्जाम में आ चुका है। तो यहाँ पर आपका फिफ्टीन का क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, जजमानी व्यवस्था में पुश्तैनी रूप से एक जाति का सदस्य दूसरी जाति को अपनी सेवाएं परंपरागत आधार पर प्रदान करता है। जजमानी प्रथा पर जो यह कथन है वह किसका है, लेविस, वाइजर या फिर रेड्डी? तो यहाँ पर आपका जो सिक्सटीन है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, रेड्डी का है ये कहना, ठीक है। सिक्सटीन का यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका option right answer option C हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने व्यवसाय पर आधारित जाति के तीन वर्ग बताए हैं? नेसफेल्ड, दहलमंच या फिर रिजले। तो यहाँ पर आपका जो सेवनटीन है उसका क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका दहलमंच हो जाएगा। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस विद्वान ने निग्रिटो जनजाति को भारत की सबसे प्राचीनतम जनजाति बताया? हट्टन, गुहा या फिर घुरिये। तो यहाँ पर आपका एटीन का ए हो जाएगा, हट्टन ने निग्रिटो जनजाति को भारत की सबसे प्राचीन प्राचीनतम जनजाति बताया। अच्छा, इन्होंने हट्टन ने जाति की तीन विशेषताएं बताई हैं, वो क्या है, इंपॉर्टेंट है। पहला बताया उन्होंने व्यवसाय का अनुवांशिक रूप, दूसरा विवाह और तीसरा खान पान तथा सामाजिक सहवास संबंधी प्रतिबंध, ऊंच नीच की व्यवस्था, ठीक है। पहला व्यवसाय का अनुवांशिक रूप, दूसरा विवाह, तीसरा खान पान तथा सामाजिक सहवास संबंधी प्रतिबंध व ऊंच नीच की व्यवस्था, ठीक है। तो यहाँ एटीन का आपका राइट आंसर ए हो गया ऑप्शन। नेक्स्ट है, जमींदारी व्यवस्था का सूत्रपात किसने किया था? वॉरेन, हेनरीमैन, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। तो यहाँ पर आपका जो नाइनटीन है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा नाइनटीन्थ का, यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, किस वर्ष में कानूनी रूप से बंधुआ मजदूरी समाप्त कर दी गई थी? 1970, 1972 या फिर 1980 में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन उन्नीस सौ अस्सी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, 1980 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये गलत हो गया है, 1980 नहीं होगा। कानूनी रूप से अगर देखिए बंधुआ मजदूरी समाप्त कब की गई थी, 1972 में की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो 20 है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय समाज में कृषक आंदोलनों के प्रमुख आधारों में क्या शामिल है इनमें से, ठीक है। तो यहाँ पर खेती से संबंधित वस्तुओं के मूल्य में वृद्धि, दूसरा महाजनों द्वारा किया जाने वाला शोषण, तीसरा बंधुआ मजदूरी, ऑप्शन डी हो जाएगा ये सभी, ठीक है। तो यहाँ पर 21 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है, तेलंगाना में हुए कृषक जो आंदोलन है ये कब तक चला था? तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 1950 हो जाएगा, यानी कि 22 का राइट आंसर क्या है यहाँ पर 1950 ठीक है, तेलंगाना में जो कृषक आंदोलन हुआ था वह 1950 तक चला था। नेक्स्ट है, जजमानी प्रथा को महाराष्ट्र में किस नाम से जाना जाता है? कमीन, अद्दे या फिर बलूटे। तो यहाँ पर आपका जो 23 है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बलूटे हो जाएगा। नेक्स्ट है, जमींदारी प्रथा का सूत्रपात किस वर्ष किया गया? उन्नीस सत्रह सौ तिरानबे, सत्रह सौ पंचानबे या फिर सत्रह सौ नब्बे। तो यहाँ पर आपका जो जजमानी प्रथा है इसका सूत्रपात कब किया गया था? सत्रह सौ तिरानबे, यानी कि ट्वेंटी फोर का यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, एरिक वुल्फ ने कृषक आंदोलनों के कारणों को मुख्य रूप से कितने वर्गों में विभाजित किया है? दो, तीन या फिर चार। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, सॉरी, हाँ सी नहीं होगा, ऑप्शन बी होगा, तीन होगा। ठीक है, एरिक वुल्फ ने जो कृषक आंदोलन है इनको तीन वर्गों में विभाजित किया। ठीक है, तीन वर्गों में हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। और हाँ, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.